हेलो दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हो आप सब। आज की जो वैकेंसी आ रखी है वो आ रखी यहाँ पे भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड के द्वारा वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी, जहाँ पे बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप में से किसी के पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है तो भी एलिजिबल हैं, और यदि आप में से किसी के पास एक्सपीरियंस है मिनिमम एक साल का तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। परमानेंट जॉब आपको देखने को मिलेगा, सैलरी बढ़िया मिलेगी और इसके अंदर ऑल इंडिया के कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी भी आपको अच्छी खासी देखने को मिल जाती है। लगभग यहाँ पे 1450 के करीब वैकेंसी रहेगी और ये सारी वैकेंसी परमानेंट जॉब आपको देखने को मिलेगी। साथ ही साथ बात की जाए यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में, तो जो इन्होंने मेंशन कर रखा है, अगर आपने यहाँ पे आईटीआई कर रखा है किसी भी ट्रेड में अप्लाई कर सकते हैं, डिप्लोमा किया है किसी भी ब्रांच में, एम एम टेक कर रखा है, या फिर अगर आपने बी बी टेक कर रखा है किसी भी ब्रांच में तो आप इसको अप्लाई कर पाएंगे। पोजीशन के बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पे अलग-अलग टाइप का पोजीशन देखने को मिलेगा, जैसे कि यहाँ पे सुपरवाइज़र का वैकेंसी रहेगा, साइट इंजीनियर का वैकेंसी आपको देखने को मिलेगा, टेक्नीशियन के पदों के लिए वैकेंसी निकाला गया है, जूनियर इंजीनियर के पदों के लिए वैकेंसी आपको देखने को मिलेगा, ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग की पोजीशन आपको देखने को मिलेगी और आपको यहाँ पे डीटी का पोजीशन देखने को मिलेगा, असिस्टेंट इंजीनियर का पोजीशन आपको देखने को मिल जाता है और भी अलग-अलग टाइप के पद यहाँ पे आपके लिए रहने वाले हैं। तो कैसे आपको अप्लाई करना है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा, कौन-कौन इसको अप्लाई कर सकता है, जॉब लोकेशन यहाँ पे आपका क्या रहने वाला है, सैलरी आपको कितना मिलेगा और साथ ही साथ सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, ये सारी चीज़ें बताऊंगा और इसी वीडियो के अंदर मैं आपको अप्लाई करके दिखाऊंगा। तो अगर आपने वीडियो ढंग से देखा होगा तो आप खुद अप्लाई कर सकते हैं अपने मोबाइल से। और इस वीडियो के जो लाइक का टारगेट हमने रखा है वो आपका रहेगा 1200 प्लस का टारगेट कंप्लीट करवाना है। अपने दोस्तों के अंदर वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, कमेंट बॉक्स में आप अपने एजुकेशन क्वालिफिकेशन को कमेंट करके बता देना और टेलीग्राम चैनल को जाके ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम का लिंक मैंने वीडियो के कमेंट बॉक्स में दे रखा है। तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में जो घंटी वाला आइकन है उसको दबा दें ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। और आपका भाई इस चैनल पे इंजीनियरिंग जॉब अपडेट लाता रहता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। चलिए बात कर लेते हैं कि यहाँ पे आपको अप्लाई कैसे करना है उस प्रोसेस के बारे में। तो यहाँ पे जो आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड का प्राइवेट कंपनी के साथ रिसेंटली एक प्रोजेक्ट चल रहा है, उसी के रिगार्डिंग ये वैकेंसी आपको देखने को मिलेगा। मैं आपको डायरेक्टली लेके चलता हूँ ऑफिशियली वेबसाइट पे। तो कंपनी जो आपकी रहेगी यहाँ पे एमएसपी स्टील प्लांट, ये जो कंपनी है स्टील सेक्टर की कंपनी आपको देखने को मिलेगी और इन्होंने बहुत सारे पीएसयू के साथ काम कर रखा है, बहुत सारे प्राइवेट लिमिटेड के साथ इन्होंने काम कर रखा है। जैसे कि यहाँ पे ओपीटीसीएल के साथ इन्होंने काम किया है, इंडियन रेलवे के साथ इन्होंने काम किया है और भी बहुत सारी कंपनी है, नाही के साथ इन्होंने काम किया है, national highway authority of India limited के साथ। अभी जो रिसेंटली प्रोजेक्ट चल रहा है वो चल रहा है यहाँ पे भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड के साथ ये प्रोजेक्ट अभी चल रहा है। तो इसी पे यहाँ पे काम चल रहा है और इसी के लिए यहाँ पे रिक्रूटमेंट निकाली गई है।
तो यहाँ पे दो टाइप की वैकेंसी रहेगी। पहली वैकेंसी रहेगी जिन्होंने अप्रेंटिसशिप कर रखा है या फिर जिन्होंने अपने इंटर्नशिप कर रखा है, उनके लिए वैकेंसी रहेगी। दूसरा, जिन्होंने अप्रेंटिसशिप नहीं कर रखा, इंटर्नशिप नहीं कर रखा, बिल्कुल फ्रेशर है, ठीक है, किसी भी टाइप का कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, तो वो भी वैकेंसी हम डिस्कस करेंगे। तो डायरेक्टली हम इनके ऑफिशियली वेबसाइट पे आ चुके हैं। यहाँ पे सर्च वाला बटन है, इस पर आपको क्लिक करना है, नीचे आपको वैकेंसी देखने को मिल जाती है। तो अलग-अलग टाइप की वैकेंसी है, जैसे कि यहाँ पे सुपरवाइज़र का वैकेंसी है, इसके अंदर बोल रखा है कि अगर आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस है, मतलब कि आपने कोई इंटर्नशिप कर रखा है या फिर कोई अप्रेंटिसशिप कर रखा है, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आपने आईटीआई किया है या फिर अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है, बिल्कुल आप एलिजिबल रहेंगे सुपरवाइज़र की पोजीशन के लिए। और अगर आप बिल्कुल फ्रेशर हैं तो आपके लिए भी वैकेंसी है। धीरज रखिए, वीडियो को पूरा देखेंगे तभी समझ में आएगा। आगे मैंने आपके लिए वैकेंसी देख रखी है, उसको भी हम डिस्कस करेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं लॉग इन टू अप्लाई, इस पर क्लिक करके आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और इसके अंदर ऑल ट्रेड एलिजिबल है, मैं आपको बता देता हूँ, ऑल ब्रांचेज एलिजिबल है, ठीक है। किसी भी ब्रांच में डिप्लोमा कर रखा है, किसी भी ट्रेड में आईटी कर रखा है, 2024 में भी अगर आप पास आउट होने वाले हैं तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे इलेक्ट्रीशियन वालों के लिए वैकेंसी है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे इलेक्ट्रीशियन का वैकेंसी है। तो यहाँ पे अगर आपने आईटी कर रखा है, डिप्लोमा कर रखा है, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं इलेक्ट्रिकल के अंदर या फिर इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड किसी भी ट्रेड में बिल्कुल फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन आपने अप्रेंटिसशिप या इंटर्नशिप किया होना ज़रूरी है, उसको आप एज ए एक्सपीरियंस यहाँ पे शो कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे ऑपरेशन डिपार्टमेंट के अंदर वैकेंसी है इंजीनियर का, ये आपका जूनियर इंजीनियर का वैकेंसी रहेगा। तो इसके अंदर कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं, डिप्लोमा कर रखा है, बी बी टेक कर रखा है, आप एलिजिबल हैं और ऑल ब्रांच एलिजिबल है, चाहे आपने सिविल से कर रखा हो, mechanical, electrical, C S I T, production, metallurgy, chemical, petrochemical, ceramic, या कोई भी ब्रांच से आपने डिप्लोमा किया है, बी बी टेक किया है, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन आपने इंटर्नशिप किया होना चाहिए या फिर आपने एक साल का अप्रेंटिसशिप किया होना ज़रूरी है। और यहाँ पे इन्होंने एक साल का एक्सपीरियंस बोला है, तो आप अपने इंटर्नशिप को या फिर अप्रेंटिसशिप को एज ए एक्सपीरियंस यहाँ पे काउंट करवा सकते हैं। जहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा जाएगा वहाँ पे आप इंटर्नशिप के एक्सपीरियंस को डाल सकते हैं या फिर अप्रेंटिसशिप के एक्सपीरियंस को यहाँ पे डाल सकते हैं। अप्लाई कैसे करना है, जैसे कि मैं आपको अप्लाई करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पे इंजीनियर की पोजीशन के लिए लॉग इन टू अप्लाई वाला बटन है, तो आपको सिंपल इस पर करना है क्लिक। क्लिक करेंगे तीन ऑप्शन आएंगे, यहाँ पे साइन इन कर सकते हैं गूगल से, यहाँ पे फेसबुक से या फिर लिंक्डइन से, या फिर आप यहाँ पे थोड़ा स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पे एक ऑप्शन आता है क्रिएट अकाउंट का, तो आप अपने अकाउंट को यहाँ पे क्रिएट भी कर सकते हैं। तो मैं आपको अकाउंट क्रिएट करके दिखा देता हूँ। उसके बाद आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपको I agree वाला बटन है, इस पर आपको टिक करना है और एक्सेप्ट वाला बटन है, इस पर आपको एक्सेप्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आप अपने सरनेम को डालेंगे, जो भी आपका सरनेम है, first name, last name, middle name, तो आप डाल सकते हैं। और ध्यान रखिएगा जहाँ पे स्टार मार्क दे रखा है वही आपको फिल करना है। जैसे कि किसी किसी का मिडिल नेम नहीं होता तो आप इसको खाली भी छोड़ सकते हैं। उसके अलावा नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपका डी ओ बी डालना पड़ेगा, डेट ऑफ बर्थ। उसके बाद आपका जेंडर आ जाएगा, मेल फीमेल। उसके बाद आपकी ईमेल आईडी आ जाएगी, एक्टिव ईमेल आईडी यहाँ पे आपको डालनी पड़ेगी जो कि एक्टिव रहे, जिसको आप डेली बेसिस पे चेकआउट करते हो। उसके बाद आता है मोबाइल नंबर, आप अपने मोबाइल नंबर यहाँ पे डालेंगे, यहाँ पे अपलोड कर देना है आपके अपने रिज्यूम को। और यहाँ पे रिज्यूम का फॉर्मेट हो सकता है पीडीएफ का, डॉक का या फिर डॉक्स का, ठीक है। तो ये दो फॉर्मेट, तीन फॉर्मेट यहाँ पे रहेंगे अवेलेबल, तो आप इनमें से यहाँ पे डाल सकते हैं। साइज मैक्सिमम रहेगा दो एम बी का, दो एम बी से कम होना चाहिए, मैक्सिमम दो एम बी जा सकते हैं। दो एम बी से अगर थोड़ा सा भी ऊपर जाता है तो ये अपलोड नहीं होगा। नेक्स्ट वाला बटन नीचे दिया गया है, इस पर क्लिक करके फाइनली आप अपने फॉर्म को यहाँ पे सबमिट कर सकते हैं। तो ये जो वैकेंसी थी ये उन लोगों के लिए थी जिन्होंने इंटर्नशिप कर रखा है या फिर अप्रेंटिसशिप कर रखा है उनके लिए, या फिर एक साल का एक्सपीरियंस है उनके लिए। अब जो वैकेंसी मैं आपको बताऊंगा उसके अंदर कोई भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप बिल्कुल फ्रेशर हैं, आपने कोई इंटर्नशिप नहीं किया, कोई अप्रेंटिसशिप नहीं किया, वो सारे कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल हैं। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे पोजीशन अप्लाई फॉर वाला बटन दे रखा है, इस पर आपको क्लिक करना है। ये सारे लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, टेंशन ना लीजिएगा, अच्छे से डिस्क्रिप्शन को देखेंगे तो वहाँ पे आपको दिख जाएंगे, या फिर मैंने टेलीग्राम चैनल पे भी यही सारे लिंक प्रोवाइड करवा दिए हैं। देखिए सबसे पहले तो आता है यहाँ पे जूनियर एंट्री लेवल की वैकेंसी है, तो आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो आप इस पर टिक करेंगे और यहाँ पे आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो सबसे पहले तो आपका फुल नेम आ जाएगा, तो आप अपना फुल नेम डालिएगा। उसके बाद आपकी डी ओ बी क्या है, आपके मोबाइल नंबर क्या है, ईमेल आईडी क्या है, कोई अल्टरनेट मोबाइल नंबर है जैसे कि आपकी मम्मी का, पापा का, या फिर आपके पास कोई दूसरा सिम कार्ड है, उसको आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं। उसके बाद आता है यहाँ पे आपका परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस, तो यहाँ पे आप अपना परमानेंट एड्रेस फिल करेंगे और यहाँ पे आप अपना प्रेजेंट जो जिस लोकेशन में भी आप प्रेजेंट है वो एड्रेस आप, आपका आ जाएगा। उसके बाद आपका स्टेट आएगा और यहाँ पे आपको अपने रिज्यूम का अपलोड करना है। मैक्सिमम दो एम बी का रहेगा, डॉक, डॉक्स या फिर पीडीएफ की फॉर्मेट में आपका रिज्यूम यहाँ पे रहेगा और यहाँ पे आपको अपलोड कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं डिक्लेरेशन वाला फॉर्म है, इस पर आप क्लिक करेंगे और ये जो कैप्चा कोड दे रखा है इस कैप्चा कोड को यहाँ पे आपको डाल देना है और यहाँ पे सबमिट वाला बटन है, इस पर क्लिक करके फाइनली आप यहाँ पे अपने फॉर्म को सबमिट कर देंगे। उसके अलावा आपको एक और काम करना है, देखिए यहाँ पे इन्होंने अपना एच आर का ईमेल आईडी दे रखा है, इस ईमेल आईडी पे आपको अपने रिज्यूम को ईमेल करना पड़ेगा कवर लेटर के साथ। मैंने हर वीडियो में आपको ईमेल करके दिखाया है, इस वीडियो में मैं आपको नहीं दिखाऊंगा, आप खुद ट्राई करिएगा। लेकिन मैं आपको कवर लेटर का लिंक वीडियो के कमेंट बॉक्स में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ज़रूर से प्रोवाइड करवा दूंगा। तो आपको टेलीग्राम चैनल पे चले जाना है और वहाँ से कवर लेटर को कॉपी कर लेना है और ये जो ईमेल आईडी है इस पर आपको ईमेल कर देना है, ठीक है, कॉपी करने के बाद। और इससे रिलेटेड अगर आपको कोई डाउट रहता है, कोई क्वेरी रहती है, कुछ पूछना है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर आप मेरे को पर्सनली मैसेज कर सकते हैं टेलीग्राम पे, लिंक्डइन पे, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे और व्हाट्सअप पे। सारे लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, इन सभी प्लेटफॉर्म को ज्वाइन कर लीजिएगा जिसका भी आप यूज़ करते हो। तो ऑल द वेरी बेस्ट, जय हिंद।